आज हम एकदम सिंपल और सीधे तरीके से होटल या रेस्टोरेंट में जैसे मेदू वड़े मिलते हैं वो कैसे बनाए जाते हैं वो देखेंगे। एकदम सिंपल तरीका है। साथ ही में बनाएंगे सांभर और चटनी नारियल की, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। एक बार मेरी तरीके से बना के देखिए, देखिए एकदम रेस्टोरेंट जैसे एकदम मस्त सब फूले फूले, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट जालीदार ऐसे ये मेदू वड़े बने हैं। एकदम आसान है बनाना, किसी कोई भी आसानी से बना सकता है। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो सबसे पहले लेनी है हमें तुअर की दाल। तो 1 cup यहाँ पे मैंने तुअर की दाल ली है। इसे हमें अच्छी तरह से धोना है। धो के दे दाल को देखिए मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। तो सबसे पहले हमें दाल को पकाना है। तो कुकर में मैंने यहाँ पे 2 चम्मच तेल लिया है। तेल हाँ गर्म होने के बाद ना इसमें डालेंगे राई। तो सांभर की पहले तैयारी कर लेंगे ना तो हमें बाद में मेदू वड़े बनाने में आसानी होती है। तो सबसे पहले सांभर बना लेते हैं। तो राई थोड़ा सा चटकने के बाद ना इसमें डालेंगे जीरा। तो आधा चम्मच यहाँ पे मैं जीरा डाल रही हूँ। और जीरा भी देखिए हमारा थोड़ा सा चटक गया है तो इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। तो करी पत्ता है ना तो बहुत सारा डालिए, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ ही में एक प्याज को मैंने थोड़ा मोटा मोटा ही कट किया है, एकदम फाइन कट करने की ज़रूरत नहीं, थोड़ा मोटा कट करेंगे ना तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो प्याज को थोड़ा सा हल्का सा भून लेते हैं, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। तो देखिए प्याज हल्का हल्का सा भून चुका है, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हुआ है, इतना ही हमें इसे भूनना है। तो अभी इसमें ना डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने ना एक बड़े साइज़ का टमाटर बारीक कट करके लिया है, उसे डाल देते हैं। और टमाटर ना एकदम लाल लाल होंगे ना तो कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो टमाटर को भी थोड़ा सा हल्का सा भून लेते हैं। अब ये टमाटर थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले ज़्यादा नहीं पड़ते, बस थोड़े से हल्के फुल्के मसाले, थोड़े से हल्दी पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर, और सबसे मेन है वो मसाला सांभर मसाला। तो 2 चम्मच भर के यहाँ पे मैं सांभर मसाला डाल रही हूँ, किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। और अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स। अब ये मसालों को एकदम लो फ्लेम पे हमें भूनना है ताकि मसाले जले नहीं। तो मसालों को थोड़ा सा भूनने के बाद ना इसमें डालेंगे जो दाल को धो के रखा था उसे। तो ये ना एकदम दाल को पहले पकाएंगे ना तो हमारा जो सांभर है एकदम गाढ़ा और टेस्टी बनता है। तो मसालों के साथ ही हमें दाल को पकाना है। तो एकदम झटपट और एकदम सिंपल तरीका है। अभी इसमें डालेंगे पानी। तो पानी कितना डालना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए 1 cup हम लोगों ने तुअर की दाल ली है, तो इसके लिए ना कम से कम 1.5 ग्लास से ज़्यादा थोड़ा पानी लगेगा। तो मिक्स, मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए 1.5 ग्लास के ऊपर मैंने पानी डाला है।
क्योंकि सांभर जो है ना थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है, तो इसके लिए थोड़ा पानी डालेंगे ज़्यादा और अच्छी तरह से हमें इसे पकाना होता है। तो अभी डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। और इसमें जो सब्ज़ी है ना, हम लोग इसका इस्तेमाल हम लोग बाद में करेंगे, क्योंकि दाल पकने में थोड़ा टाइम लगता है। अगर इसी टाइम आपने सब्जियां डाली तो सब्जियां एकदम पक जाएंगी। तो कुकर में तीन सीटी लगा लेते हैं, तब तक देखते कौन सी सब्ज़ी मैंने यहाँ पे ली है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बैगन लिया है और थोड़ा सा दो यहाँ पे मैंने सींग ली है ड्रमस्टिक, और थोड़ा सा पम्पकिन लिया है। इसकी जगह आप दूधी भोपला भी ले सकते हैं, जो सब्जी आपको अच्छी लगती है वो ले सकते हैं। तो इन सब्जियों को मैंने काट लिया है। साथ ही में अभी नारियल की चटनी बनाते हैं, तो आधा कप यहाँ पे मैंने फ्रेश नारियल लिया है। ये चटनी आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी है, लगती है मेदू वड़े के साथ। चटनी को थोड़ा गाढ़ा बनाने और टेस्ट के लिए यहाँ पे मैं दो चम्मच इतना फुटाना डाल रही हूँ। तो लहसुन डालेंगे तीन, तो लहसुन का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, बस तीन लहसुन और एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। इस ये वैसे तो ये ना चटनी थोड़ी फीकी अच्छी लगी, लेकिन थोड़ा सा मैंने एक मिर्च डाल दिया और स्वाद के अनुसार नमक डाल के इसमें पानी डाल के हमें एकदम फाइन पीसना है। तो एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डाले, थोड़ा सा पानी पहले डाल के पीस लीजिए और थोड़ा थोड़ा करके आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए पीसते पीसते मैंने थोड़ा सा और पानी डाला है और इस तरह से हमारी जो है नारियल की चटनी हो गई है तैयार। एकदम गाढ़ी भी नहीं रखनी और ना ही एकदम पतली, मध्यम जैसी। अभी इस पर ना थोड़ा सा तड़का लगाएंगे, राई का मैंने तड़का लगा लिया है, इससे चटनी बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो ये हमारी नारियल की चटनी हो गई है तैयार। तो देखते हैं हमारी दाल भी पकी है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे दाल भी हमारे अच्छे से गल चुकी है। तो थोड़ा सा इसे ना फेंट लेते हैं ताकि जो दाल है एकदम इस अच्छे से घुल मिल जाए और जो सांभर है हमारा एकदम गाढ़ा बने। तो थोड़ा सा ही हमें इसे फेंटना होता है। अभी इसमें डालेंगे सब्जियां। तो सब्जियों को मैंने अच्छे से धो लिया है और देखिए इतने ऐसे बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। और बैगन को ना जब भी सब्जी डालना है दाल में तभी पका कट कीजिए, तो बैगन काला पड़ सकता है। अभी हमें थोड़ा सा इसमें और पानी डालना पड़ेगा क्योंकि ये जो सांभर है हमारा गाढ़ा है, तो इसके लिए थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट कर लीजिए। और अभी ये अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अभी इससे हमें दो सीटी लगाने हैं वापस, ताकि सब्जी अच्छे से पक जाए और दाल में जो भी कसर है वो भी अच्छे से पक जाए। तो इसे दो सीटी करा लेते हैं। तो ये देखिए सांभर हमारा हो गया तैयार।
दो सीटी मैंने कर ली है, सब्जियां भी अच्छे से पक चुकी है, ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करना है, इसके लिए दो ही सीटी लगाई। तो सांभर को मैंने कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है। अभी इसे ना थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए अभी सांभर आपको कितना गाढ़ा या पतला करना है उस हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। सांभर जो है ना थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। तो अभी इसमें ना डालेंगे इमली का पानी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी इमली पानी में भिगो के डाली थी। अभी आपको कितना खट्टा चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालिए और डालेंगे गुड़, क्योंकि सांभर जो है ना थोड़ा खट्टा मीठा ही अच्छा लगता है। तो गुड़ और इमली की मात्रा आप आपके टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कीजिए। तो अच्छे से मिक्स करके हमें इसमें ना थोड़ा सा ऊपर से तड़का लगाना है। तो एक पैन में मैंने तड़के पैन में तेल डाला है और एक सूखी लाल मिर्च डाली है, थोड़ा सा ना और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पे मैं ना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ आधे चम्मच इतना, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा हमारे सांभर में। और साथ ही मैं आधा चम्मच सांभर मसाला डाल रही हूँ। ये तड़का ऊपर से डालेंगे ना तो तड़के का स्वाद के हिसाब से हमारे सांभर भी बहुत टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए ऊपर से तड़का डाल दिया है और सांभर को हमारे अच्छे से उबाल भी आ चुका है। तो ये ना गर्मा गर्म सांभर हमारा तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। तो ये ना आप चावल के साथ या किसी भी इडली डोसे के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर एक बार बना के देखिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। अभी हमारी चटनी और सांभर दोनों तैयार है, तो चलते हैं हमें मेदू वड़े बनाने के लिए तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो cup ना उड़द की दाल को भिगो के रखा है, कम से कम पाँच छः घंटे तो भिगो के रखिए ताकि दाल अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए दाल हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और इसका पूरा पानी हमें निकाल देना है, पानी बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल करना है। आप चाहिए तो छन्नी पे रख के पूरा पानी इसका निकाल सकते हैं। तो ये देखिए पीसते समय भी हमें ना छोटा मिक्सर जार लेंगे ना तो इससे आसानी से पीसने को होता है। तो इसके लिए मैंने छोटे वाला जार लिया है और थोड़ा थोड़ा सा डाल डाल के बिना पानी का हमें पीसना है। चम्मच से आप मिक्स कर कर के आप इसे पीस लीजिए। तो ये देखिए बिल्कुल भी पानी मैंने नहीं इस्तेमाल किया, एकदम गाढ़ा ऐसे हमारा ये जो है बैटर बना है, एकदम गाढ़ा दिख रहा होगा आपको, पानी बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल करना है। तो अब ये जो बैटर है एक बड़े बर्तन में निकाल लेते हैं। इसे ना आपको हाथ से ही निकालना होगा क्योंकि एकदम गाढ़ा है तो ये निकल नहीं पाएगा, तो चम्मच की सहायता से वगैरह आप या हाथों से ही इजीली निकल आता है। तो इसी तरह से ना मैं पूरी जो है दाल पीस लेती हूँ।
तो ये देखिए दाल हमारी <clears throat> थोड़ी थोड़ी करके मैं पीस लेती हूँ। तो दाल हमारी पीस के हो चुकी है। एक देखिए गा, कितनी गाढ़ी है, बिल्कुल भी नहीं पानी डाला है। अभी हाथों से हमें इसे फेंटना है, कम से कम पाँच मिनट एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंटिए ताकि दाल का जो बैटर है हमारे मेदू वड़े का एकदम फ्लफ़ी बने। इससे ही हमारे जो मेदू वड़े हैं एकदम क्रिस्पी बनते हैं और बिना पानी का इस ये बनाएंगे, पीसेंगे ना तो एकदम मेदू वड़े एकदम परफेक्ट बनते हैं, एकदम अंदर से जालीदार और बाहर से क्रिस्पी। तो जो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताते जा रही हूँ वैसे ही कीजिए। अभी दाल को अच्छे से फेंटने के बाद इसमें ना एक हरी मिर्च मैंने डाली है, साथ ही में थोड़े से कड़ी पत्ते को बारीक कट करके डाला है, थोड़ा सा हरा धनिया डालिए और आप चाहिए तो ना नारियल के छोटे छोटे पीसेस करके भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार डालेंगे नमक। और हमारे मेदू वड़े एकदम अंदर से सॉफ्ट और जालीदार बने इसके लिए ना तो दो pinch इतना ही बेकिंग सोडा डालना है, ज़्यादा नहीं, बस दो pinch. इससे क्या होगा, हमारे जो मेदू वड़े का बैटर है और भी एकदम हल्का फुल्का बनेगा और मेदू वड़े हमारे अंदर से एकदम क्रिस जालीदार बनेंगे और बाहर से एकदम क्रिस्पी। तो ये वापस से अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। हरी मिर्च वगैरह ना बाद में ही जब आटा फेंटने के बाद ही डालें, क्योंकि ये अगर पहले ही डालेंगे ना तो हाथों में ज़्यादा जलन होगी हरी मिर्च की वजह से। तो थोड़ा सा मिक्स करने में इतना कुछ प्रॉब्लम होता नहीं है। तो थोड़ा सा मिक्स करने के बाद ये हमारा बैटर हो गया तैयार। अब तो चलते हैं मेदू वड़े बनाने के लिए। तो क्या करना है, कटोरी में पानी लीजिए, हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लिए, पूरा हाथ गीला करना है और थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेके देखिए गाढ़ा है, इसके लिए एकदम इजीली निकल आता है। अभी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल किए बिना हम लोग ये मेदू वड़े बनाएंगे। तो देखिए हाथों से गोल करने के बाद थोड़ा सा हल्का सा अंगूठे से चपटा करके बीच में हमें इसको छेद देना है। तो देखिए कितना आसान है, ना ही किसी प्लेट का, छन्नी का, किसी का भी इस्तेमाल किए बिना आप आसानी से ये मेदू वड़े बना सकते हैं। और हर बार ध्यान रखिए हाथों को पानी लगाना बहुत ज़रूरी है। तो हाथ गीले होते हैं ना तो ये आटा बिल्कुल भी हाथों में चिपकता नहीं है। और आपको कितने बड़े छोटे साइज़ के जैसे बड़े बनाने हैं उस हिसाब से बना सकते हैं। तो कितनी इजीली बन रहे हैं देखिए ना। तो एक गरम गरम तेल में इसे छोड़ देते हैं और ध्यान रखिए तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे रखिए ताकि मेदू वड़े जो है अंदर से भी एकदम मस्त ऐसे फ्राई हो जाए। तो ये थोड़े से फ्राई होने के बाद इसे पलट के दूसरी तरफ भी फ्राई करने रखेंगे। तो एकदम देखिए एकदम तुरंत से फूलने फूल भी अच्छे से गए हमारे ये मेदू वड़े हैं। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो दोनों तरफ से ना एकदम अच्छे से सुनहरा कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना होता है मीडियम फ्लेम पे।
हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई मत कीजिए, नहीं तो क्या होगा, मेदू वड़े जो है अंदर से कच्चे रहेंगे, बाहर से तो फ्राई होंगे लेकिन अंदर से खाते समय बहुत ही कच्चे रहेंगे। तो इसके लिए मीडियम फ्लेम पे थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन एकदम मस्त एकदम फ्राई होते हैं। तो देखिए इस तरह से कलर आने तक हमें फ्राई करने होते हैं। तो लग रहे हैं ना एकदम रेस्टोरेंट जैसे बिना ताम जाम के हमारे ये मेदू वड़े। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही में बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर रेसिपी को शेयर कीजिए ताकि वो भी ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी का आनंद ले सके। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम जालीदार ऐसे ये वड़े हमारे बने हैं। तो देखिए एकदम क्रिस्पी और जालीदार वड़े कैसे बनाने हैं वो मैंने आपको बता दिया है। तो जल्दी से बनाइए और इन्जॉय कीजिए अपने फैमिली के साथ।